हेलो दोस्तों, Raushan Gupta official YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त रोशन, और ये जो है जीविका का सेकेंड, थर्ड और फोर्थ शिफ्ट का क्वेश्चन है। ये कल का क्वेश्चन है, छह नौ दो हज़ार उन्नीस का जो पूछा गया था ये क्वेश्चन है। दोस्तों मेरे को सर्दी है, इसके लिए थोड़ा लेट हो गया क्वेश्चन में, तो इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। देखते हैं किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया। तो सेकंड शिफ्ट में जो है नीरज, धर्मेंद्र और अनुज ने क्वेश्चन शेयर किए हैं, तो देखते हैं किस तरह का क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था। तो सेकंड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन है मैथ से है। कोई आदमी किसी मशीन को जो है सत्तर हजार में खरीदता है और जो है उसको ठीक कराने में चार हजार लगता है और परिवहन में जो है एक हजार खर्च पड़ता है, तो वह पैंतीस प्रतिशत लाभ कमाता है। तो विक्रय मूल्य विक्रय मूल्य जो है पूछ रहा है क्या होगा। तो सिंपल है, जितना भी इसमें खर्च पड़ा वो उसका क्रय मूल्य हो जाएगा और उसमें एक सौ पैंतीस बटे हंड्रेड से गुना कर देंगे तो वो आपका विक्रय मूल्य आ जाएगा। तो देखते हैं निकाल के कितना आता है। तो ये हो जाएगा सत्तर सत्तर हजार प्लस चार हजार प्लस एक हजार गुना हो जाएगा एक सौ पैंतीस बटे हंड्रेड। ठीक है, ये हो जाएगा आपको पचहत्तर हजार गुना एक सौ पैंतीस बटे हंड्रेड। साढ़े सात सौ को एक सौ पैंतीस से गुना करें तो आपको आ जाएगा one zero one two five zero, इतना आपका विक्रय मूल्य इसका आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दो नवंबर का दो नंबर का जो है एल सी एम एक हजार पाँच है और एच सी एफ जो है छब्बीस है, तो एक नंबर एक सौ तीस है, दूसरा नंबर क्या होगा। इसका फॉर्मूला होता है एल सी एम गुना एच सी एफ बराबर जो होता है एक नंबर गुना दूसरा नंबर। तो ये होता है एक हजार पाँच गुना हो जाएगा छब्बीस बराबर हो जाएगा एक सौ तीस गुना एक्स। ये तेरह से कट जाएगा, दो पंचे दस, ये आ जाएगा दो सौ एक। इसका आंसर जो होगा दो सौ एक हो जाएगा, दो सौ एक इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये जो है इसको लघुत्तम रूप में बोला था लिखने के लिए। ठीक है, इस नंबर को लघुत्तम रूप में लिख, लिखिएगा तो आपको आ जाएगा सात बट्टे तेरह। ठीक है, ये इसको one two three four five से गुना करिएगा दोनों तरफ तो आपको इतना आ जाएगा। तो ये सात बट्टे तेरह आंसर आएगा आपका इसका। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक दुकानदार एक वस्तु पर जो है बीस परसेंट लाभ और उतना ही खरीदने में धोखा देता है, तो उस उसका कुल लाभ कितना होगा। इसका शॉर्ट ट्रिक होता है, जितना लाभ हुआ जितना धोखा दिया था प्लस हो जाएगा दोनों का परसेंटेज बटे हंड्रेड। ठीक है, कट गया, तो ये हो जाएगा चालीस प्लस चार, मतलब इसको हो जाएगा चौवालीस परसेंट का लाभ, चौवालीस परसेंट का लाभ होगा दुकानदार को। ठीक है, ये मैथ पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक रीजनिंग था, त्वचा मनुष्य है तो साल्क जो होगा मछली में होगा, ये रीजनिंग था। एक आपको डायरेक्शन से रिलेटेड रीजनिंग था, एक आपको ए बी सी डी से भी रीजनिंग था इस तरह का। तो एक क्वेश्चन पूछा था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर को कौन सा दिन होगा, तो वो होगा गुरुवार। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को जो कौन सा दिन होगा वो होगा गुरुवार। अगला क्वेश्चन पूछा गया था एक नाव की गति जो है पांच किलोमीटर पर आवर है तथा धारा की गति जो है दो पॉइंट फाइव किलोमीटर पर आवर है, तो अठारह पॉइंट सेवन फाइव किलोमीटर आने और जाने में कितना कुल समय जो है कितना लगेगा। तो यहाँ पे जो है धारा के साथ जो चाल हो जाएगा, धारा के साथ नाव का चाल क्या हो जाएगा, धारा के साथ यदि ट्रेवल करेगा तो यहाँ पर हो जाएगा five plus two point five मतलब सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर जो है पर आवर हो जाएगा। धारा के विपरीत दिशा में क्या हो जाएगा, वो घट जाएगा, ये हो जाएगा five minus two point five मतलब two point five kilometre per hour. अब यहाँ पे बोल रहा है टाइम कितना होगा, तो टाइम निकालने के लिए दूरी बटे ये आपका चाल कितना है, दूरी बटे चाल, तो यहाँ पे दोनों हमको कुल निकालना है। एक एक टाइम हो जाएगा अठारह पॉइंट सेवन फाइव बटे सेवन पॉइंट फाइव और दूसरा हो जाएगा अठारह पॉइंट सेवन फाइव बटे टू पॉइंट फाइव। ठीक है, पॉइंट उड़ा देते हैं नीचे, थोड़ा इजी हो जाएगा कैलकुलेशन में। तो यहाँ पे एल सी एम हो जाएगा पचहत्तर, यहाँ पे हो जाएगा एक सौ सतासी दशमलव पाँच और यह हो जाएगा पच्चीस या पचहत्तर, तीन से गुना करेंगे एक सौ सतासी पॉइंट पाँच में तो आ जाएगा आपको पाँच सौ बासठ पॉइंट फाइव। जब इसको करेंगे तो सात सौ पचास बटे पचहत्तर आएगा। ठीक है, कट के दस घंटा इसका आंसर होगा, दस आवर इसका आंसर होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एम डी पी का फुल फॉर्म पूछा था। एम डी पी का फुल फॉर्म होता है management development programme, management development programme. अगला क्वेश्चन पूछा गया था देशबंधु के नाम से कौन जाना जाता है। ये क्वेश्चन प्रीवियस exam में पूछा गया था, तो ये चितरंजन दास को बोला जाता है। ये क्वेश्चन उल्टा पूछा गया था, चितरंजन दास को क्या बोला जाता है, ये क्वेश्चन था प्रीवियस exam में। तो इस बार पूछा है देशबंधु के नाम से कौन जाना जाता है, तो चितरंजन दास को देशबंधु के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है एक दिवसीय इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज जो है ग्यारह हजार रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन है, तो वो है विराट कोहली। ठीक है, वो है विराट कोहली। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है संसद रत्न दो हज़ार उन्नीस किसे मिला था, तो यहाँ पे इतने लोगों को मिला था, इसमें जो है अनुराग कश्यप, अनुराग ठाकुर जो है ये ऑप्शन में था, तो ये इसका आंसर जो होगा अनुराग ठाकुर होगा। अगला क्वेश्चन है धारा तीन सौ सत्तर जो है किस राज्य से संबंधित है, हटाया गया था, इसी तरह का क्वेश्चन था, ये जम्मू कश्मीर से हटाया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है जीवों के वर्गीकरण को क्या कहते हैं? ये है टेक्सोनॉमी बोलते हैं उसको, टेक्सोनॉमी। जीवों के वर्गीकरण को हम लोग टेक्सोनॉमी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विकलांगता पेंशन योजना में आयु सीमा क्या है? इसमें जो है अठारह सौ उनासी साल है, अठारह से उनासी साल जो है ये इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विकलांगता पेंशन योजना की समय सीमा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना में आयु सीमा क्या है? इसमें है चालीस से उनासी साल, चालीस से उनासी साल जो है ये इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना की आयु सीमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंचतंत्र के लेखक कौन है? ये पूछा गया था, यह है विष्णु शर्मा। पंचतंत्र के लेखक कौन है? तो यह है विष्णु शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्यसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? ये होती है दो सौ पचास। राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या जो होती है दो सौ पचास होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का पड़ोसी देश कौन है? ऑप्शन में जो था उसमें नेपाल होगा। भारत का पड़ोसी देश जो होगा नेपाल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस राज्य ने है बिना बी एस आई मार्क के हेलमेट के बिक्री पे रोक लगा दिया है? वह है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र जो है ये राज्य जो है बिना जो है बी एस आई मार्क के हेलमेट के बिक्री पे जो है रोक लगा दिया है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, नीर निर्मल परियोजना बिहार के किस राज्य में सबसे पहले शुरू की गई है? ये आपको दरभंगा में शुरू की गई है। दरभंगा में नीर निर्मल परियोजना जो है दरभंगा में शुरू की गई है। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एशियाई ओलंपिक परिषद मुख्यालय कहाँ है? एशियाई ओलंपिक का जो है परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? यह है कुवैत में। ठीक है, यह है कुवैत में। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, अगला क्वेश्चन है पावर पॉइंट कैसा प्रोग्राम है? यह है प्रेजेंटेशन प्रोग्राम, प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है पावर पॉइंट। अगला क्वेश्चन है कंट्रोल प्लस are से क्या होता है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन था रिफ्रेश का ऑप्शन नहीं था, वहां पे आप नन मारना है। ठीक है, ये रिफ्रेश होता है, कंट्रोल प्लस are press करेंगे तो रिफ्रेश होगा। अगला क्वेश्चन है बैंकों का बैंक किसे बोला जाता है? बैंकों का बैंक जो बैंक जो है आर बी आई को बोला जाता है, reserve bank of India. Sarva Shiksha Abhiyan किस किसके लिए है? यह शिक्षा सभी के लिए, सभी के लिए शिक्षा, ये ऑप्शन था। अगला क्वेश्चन पूछा था बी एस एन एल का फुल फॉर्म क्या होता है? बी एस एन एल का फुल फॉर्म पिछले बार भी पूछा गया था, भारत संचार निगम लिमिटेड। बी एस एन एल का full form Bharat Sanchar Nigam limited. अगला क्वेश्चन पूछा गया था न्याय पंचायत का यह कार्य है, न्याय पंचायत का यह कार्य है, तो यहाँ स्वास्थ्य केंद्र बनाना, किसानों को कर्ज देना, विद्यालय खोलना, या विद्यालय खोलना नहीं था, विद्यालयों का रखरखाव करना। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा ये नन होगा। ठीक है, ये नन ऑप्शन होगा यहाँ पे। अगला थर्ड शिफ्ट का हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, तो ये कुंदन, संजय, दिव्या, आशुतोष जो है थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन शेयर किए हैं। देखते हैं किस तरह का क्वेश्चन थर्ड शिफ्ट में पूछा गया था।
तो पहला जो क्वेश्चन था, लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो पांच सौ बावन होती है। लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या पांच सौ बावन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एम आई सी आर का फुल फॉर्म में जो है सी का फुल फॉर्म पूछा था। एम आई सी आर में सी का मतलब पूछा गया था, तो ये होता है magnetic ink character reader recognition. तो कैरेक्टर यहाँ पे सी का फुल फॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया था? तो यह शाहजहां ने करवाया था। जामा मस्जिद का निर्माण जो है शाहजहां ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, इजिप्ट का अन्य नाम क्या है? इजिप्ट को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो इजिप्ट को मिस्र के नाम से जानते हैं, मिस्र। अगला क्वेश्चन है, के वाई सी का फुल फॉर्म पूछा था, ये पिछला exam में भी आ चुका है। तो know your customer, know your customer जो है ये के वाई सी का फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, रेडो का शॉर्टकट की क्या होता है? रेडो का शॉर्टकट कंट्रोल प्लस वाई होता है, ये भी बहुत बार पूछ पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, मास्टर ब्लास्टर किसे कहा जाता है? मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर बोलते हैं, मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर। अगला क्वेश्चन है, जी एस टी सबसे पहले किस देश में लागू हुआ था? जी एस टी सबसे पहले फ्रांस में लागू हुआ था, फ्रांस। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाओं की संख्या कितनी है? भारतीय संविधान की जो है आठवीं अनुसूची में भाषाओं की संख्या जो कितनी है वो है बाईस। बाईस भाषाएं शामिल है आठवीं अनुसूची में। अगला क्वेश्चन है, स्कूनर कितने गेंदों से खेला जाता है? स्कूनर जो है कितने गेंदों से खेला जाता है? यह है बाईस गेंद से, ठीक है, ये बाईस गेंद से स्कूनर खेला जाता है। अगला क्वेश्चन है, फारस देश का दूसरा नाम क्या है? फारस देश का दूसरा नाम क्या है? तो फारस जो है ईरान को बोलते हैं, ईरान। ये क्वेश्चन पूछा गया था इस तरह से, जैसा कि बताए हैं लोग कि एक पिक दे दिया गया था, पूछा गया था ये किनकी तस्वीर है, तो ये मेजर ध्यानचंद की तस्वीर है। अगला क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्य किस अनुच्छेद में है? मौलिक कर्तव्य जो है किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद इक्यावन क में, अनुच्छेद इक्यावन क में जो है मौलिक कर्तव्य है। अगला क्वेश्चन है, डेनमार्क की राजधानी क्या है? डेनमार्क की राजधानी क्या है? तो कोपेनहेगन है, कोपेनहेगन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे छोटा भंडारण क्षमता किसका होता है? जो ऑप्शन दिया था उसमें जो है फ्लॉपी डिस्क ड्राइव का जो होगा सबसे कम भंडारण होगा। उसके बाद फोर्थ शिफ्ट में अशोक भेजा है क्वेश्चन, तो देखते हैं किस तरह का क्वेश्चन है फोर्थ शिफ्ट में। तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय गेंदबाज कोच कौन है अभी? तो ये है आपको भरत अरुण। भरत अरुण जो है भारतीय गेंदबाज कोच है। अगला क्वेश्चन पूछा पूछा गया है, पद्म विभूषण पुरस्कार का जो है स्थान भारत रत्न से किस स्थान पर है? ये दूसरा स्थान में पद्म विभूषण जो पुरस्कार है भारत रत्न के बाद जो है दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है भारत में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, पूरब की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? तो पूरब की ओर बहने वाली नदी इतनी सारी है, तो इसमें कौन सा ऑप्शन था आप लोग देख लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सिक्किम की आ, सिक्किम की जीवन रेखा नदी किसे बोला जाता है? सिक्किम की जो है जीवन रेखा नदी किसे बोला जाता है? तीस्ता को बोलते हैं। तीस्ता नदी के जो है सिक्किम की जीवन रेखा नदी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी जी ए का फुल फॉर्म पूछा गया था। वी जी ए का फुल फॉर्म होता है वीडियोग्राफिक एरे, वीडियोग्राफिक एरे बोलते हैं उसको। गौतम गंभीर जो है किस खेल से संबंधित? नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम गंभीर जो है किस खेल से संबंधित है? यह है क्रिकेट से, क्रिकेट से संबंधित है गौतम गंभीर। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी चंपारण कब आए थे? सबसे पहले गांधी जी जो है चंपारण कब आए थे? ये आप आए थे दस अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह में। दस अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह में सबसे पहले गांधी जी चंपारण आए थे। अगला क्वेश्चन है, सामंतवाद किससे संबंधित है? सामंतवाद जो है शासन व्यवस्था से संबंधित है। सामंतवाद जो है शासन व्यवस्था से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, जाति, धर्म, लिंग एवं जन्म स्थान आदि के आधार पर जो है भेदभाव न करना किस अनुच्छेद के तहत आता है? ये आता है आपको अनुच्छेद पंद्रह तीन के तहत, अनुच्छेद पंद्रह तीन के तहत आता है। भारत की सबसे पुरानी और अमीर सोने की खान कहाँ है? यह कर्नाटक राज्य में है, कर्नाटक में। उसके बाद है दो हज़ार उन्नीस का क्रिकेट वर्ल्ड कप कौन सा जीत, किसने जीता था? यह इंग्लैंड ने जीता था। सबसे पहला पहला इसका है जो है विश्व cup world cricket world cup इन्होंने जीता है इंग्लैंड ने। तो यह दो हज़ार उन्नीस का जो है वर्ल्ड कप इंग्लैंड ने जीता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सी बी आई का अध्यक्ष कौन है? सी बी आई के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो यह ऋषि कुमार शुक्ला, ऋषि कुमार शुक्ला जो है सी बी आई के वर्तमान अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घोस्ट टाउन जो है किस शहर को कहा जाता है? यूक्रेन का शहर है प्रिपियत जो है इस शहर को घोस्ट टाउन बोलते हैं। यहाँ पे जो एक परमाणु संयंत्र का दुर्घटना हो गया था, उसके बाद पूरा शहर जो है खाली कर दिया गया था, इसीलिए इस शहर का नाम पड़ गया था घोस्ट टाउन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, मैकमोहन रेखा जो किन देशों के बीच है? किन दो देशों के बीच है? यह भारत चीन के बीच मैकमोहन रेखा है। नेटो क्या है? नेटो जो है तीस देशों की सेनाओं का संगठन है। तीस देशों की सेनाओं का संगठन जो है ये नेटो है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पे है? यह है आपको पेरिस फ्रांस में। यूनेस्को का मुख्यालय जो है पेरिस फ्रांस में है। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा नदी बेसिन किस नदी का है? यह है गंगा नदी का। सबसे बड़ा जो है भारत में, भारत में यहाँ पे होगा, भारत में सबसे बड़ा नदी बेसिन किस नदी का है? यह है गंगा का। अगला क्वेश्चन है, हवा महल किसने बनवाया था? हवा महल जो है महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने बनाया था। महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने जो है हवा महल बनाया था। गीत गोविंद जो है के, के लेखक कौन है? गीत गोविंद के लेखक कौन है? तो यह है जयदेव। गीत गोविंद के लेखक जो है यह है जयदेव। तो अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर लीजिएगा। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो कर लीजिएगा। आज के डेट का जो अभी क्वेश्चन है आप लोग शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.